नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। तीन दिन के अमेरिका दौरे पर हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। क्वाड शिखर सम्मेलन में लेंगे हिस्सा। संयुक्त राष्ट्र महासभा में देंगे भाषण। बाइडेन के साथ द्विपक्षीय बैठक में कई महत्वपूर्ण एजेंडों पर होगी चर्चा। केजरीवाल के इस्तीफे के बाद दिल्ली में आतिशी पारी की हुई शुरुआत। आतिशी बनी दिल्ली की सत्रहवीं मुख्यमंत्री। पांच मंत्रियों समेत ली दिल्ली के सीएम पद की शपथ। तिरुपति बालाजी के प्रसाद का विवाद गहराया। साधु संतों में भारी गुस्सा। सीबीआई जांच और आरोपियों को फांसी की मांग उठी। विवाद के बीच AR Dairy फूड्स को भेजा गया कारण बताओ नोटिस। हरियाणा में राजनीतिक हलचल तेज। कांग्रेस में अनदेखी से कुमारी शैलजा अभी भी खफा। मनोहर लाल खट्टर ने कुमारी शैलजा को दिया बीजेपी में आने का ऑफर। हिमाचल प्रदेश के सिरमौर में हिंदुओं का जोरदार प्रदर्शन। वक्फ बोर्ड और घुसपैठियों का विरोध। प्रदर्शनकारियों ने उठाई वक्फ बोर्ड को खत्म करने की मांग। खबरों की शुरुआत में सबसे पहले बात मोदी के सुपर पावर शो की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज से 23 सितंबर तक तीन दिवसीय अमेरिका यात्रा पर हैं। इस दौरान कई महत्वपूर्ण बैठकों और कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। PM Modi Quad leaders summit, अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के साथ द्विपक्षीय वार्ता और संयुक्त राष्ट्र के समिट ऑफ द फ्यूचर में शामिल होंगे। इस यात्रा के दौरान भारत और अमेरिका के बीच दवा क्षेत्र में एक समझौते और इंडो पैसिफिक आर्थिक ढांचे से जुड़े एक समझौते पर मोहर लगने की उम्मीद है। पीएम मोदी के स्वागत की भव्य तैयारियां हैं। न्यूयॉर्क के लॉन्ग आइलैंड में स्थित नसाउ वेटरन्स मेमोरियल कॉलेजियम को मोदी एंड यूएस प्रोग्राम के लिए तैयार किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के स्वागत में होने वाले इस बड़े और धमाकेदार प्रवासी कार्यक्रम में लगभग चौदह हजार लोगों के आने की पूरी उम्मीद है। पीएम अपने इस यात्रा के दौरान संयुक्त राष्ट्र महासभा में भविष्य के शिखर सम्मेलन को संबोधित करेंगे और प्रवासी भारतीयों के साथ बातचीत भी करेंगे। तीन दिनों का अमेरिका दौरा पीएम मोदी का क्या-क्या प्लान है और क्यों है ये बेहद खास?
देखिए, मैं कल पढ़ रहा था कि कमला हैरिस ने एक पब्लिक रैली की, दस हजार लोग आए और उसको अब तक का सबसे बड़ा रैली बताया जा रहा है। प्रधानमंत्री जिस कॉलेजियम में भाषण देने वाले हैं उसका स्ट्रेंथ दस हजार का है। पच्चीस हजार लोग ऑलरेडी बुक कर चुके हैं, चौदह हजार लोगों को रखा जाएगा, कुछ लोगों को मना किया जा रहा है। ये अमेरिका में जाकर के अमेरिका के लीडर से ज्यादा बड़ी भीड़ इकट्ठा कर लेना, यही तो प्रधानमंत्री मोदी की खासियत है।
अब बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग्स हो रही हैं, जो बाइडेन से भी मिलेंगे, बताया जा रहा है ट्रंप साहब से भी इनकी मुलाकात होनी है। यह भी बताया जा रहा है कि वो यूएन के फ्यूचर को लेकर के जो गोष्ठी हो रही है उसके ऊपर भी वो भाषण देंगे। लेकिन एक बड़ी बात इस पूरे ट्रिप की, यूएन जनरल असेंबली में प्रधानमंत्री भाषण नहीं देंगे। उन्होंने विदेश मंत्री को कहा है कि इस बार भारत का पक्ष आप रखेंगे। यह होता है लीडर। रही बात मीटिंग्स की, तो क्वाड की मीटिंग इसको सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण माना जा रहा है। कारण, चीन के खिलाफ साउथ चाइना सी में, साउथ ईस्ट एशिया में टेरिटोरियल इंटीग्रिटी और चीन की दादागिरी से निपटने के लिए ये जो जापान, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया और यूएसए का ये जो गठजोड़ है, ये धीरे धीरे एक कदम आगे बढ़ता चला जा रहा है और चीन को इससे काफी टेंशन हो रही है।
अब बात दिल्ली में आतिशी पारी की। आम आदमी पार्टी की नेत्री आतिशी ने राजभवन में आज दिल्ली के सीएम पद की शपथ ले ली है। आतिशी के साथ पांच मंत्रियों ने भी शपथ ली है, जिनमें गोपाल राय, कैलाश गहलोत, saurabh bhardwaj, इमरान हुसैन और सुल्तानपुर माजरा से विधायक मुकेश अहलावत शामिल हैं। दिल्ली के उपराज्यपाल वीके सक्सेना ने आतिशी समेत पांचों मंत्रियों को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। आतिशी देश की सबसे युवा सीएम और दिल्ली की तीसरी महिला सीएम बनी है। आतिशी ने शपथ भी ले ली है। क्या अब आम आदमी पार्टी की राजनीति में कोई बदलाव?
देखिए, सबसे महत्वपूर्ण चीज, क्या बॉडी लैंग्वेज लेकर के गए केजरीवाल, बड़े उदास दिख रहे थे। न चाय पिया न बिस्किट भी खाया, जो कुछ भी उनके पास गया उसको लौटा दिया और चुपचाप बिना कुछ बोले हुए वहां से निकल पड़े। ऐसे तो मीडिया में बयान देने के लिए बड़े आतुर रहते थे, अचानक से ऐसी क्या बात हो गई? दिक्कत ये हो रही है कि atishi marlena के खिलाफ कई सारे विधायक वो नाराज है कि भाई इनको क्यों चूज कर लिया गया, और इसके पीछे अनायास अपने आप से विधायक विरोध नहीं कर रहे हैं, कुछ लीडर्स विधायकों को आगे बढ़ा करके कुछ उल्टी पुल्टी राजनीति पार्टी के अंदर करने की कोशिश में लगे हुए हैं। अब इस उन्होंने शपथ तो ले लिया, लेकिन शपथ लेते ही आप कह रहे हो कि भाई आप तो कठपुतली, आप अपने ही बयान में कह रहे हो कि आप टेम्पररी हो, आप कठपुतली हो, आप अरविंद केजरीवाल के बताए रास्ते पे चलेंगे। मुख्यमंत्री शपथ लेती हैं लेकिन कैबिनेट डिसाइड करते हैं केजरीवाल। तो ये जो बार बार इनके ऊपर आरोप लगाया जा रहा था वो आज खुद ही इन लोगों ने सिद्ध कर दिया है। एक बात कहना जरूरी है, भारतीय जनता पार्टी के लिए ये एक अच्छा मौका है। अब आपके पास दो दो टारगेट्स मिल गए हैं, एक atishi marlena और दूसरा केजरीवाल।
अगर अब भी आप इस मौके का फायदा नहीं उठा सकते और फरवरी तक अपने आप को केजरीवाल को हराने लायक नहीं खड़ा कर सकते, तब फिर आप दिल्ली में राज्य सरकार बनाने के लिए डिजर्व नहीं करते।
जी, तो दिल्ली को नया मुख्यमंत्री मिल गया है, तो वहीं पूरे देश भर में तिरुपति मंदिर के प्रसाद को लेकर हंगामा शुरू हो गया है। आंध्र प्रदेश के तिरुपति मंदिर के प्रसाद में निर्माण में बीफ फैट, फिश ऑयल के इस्तेमाल की पुष्टि हो चुकी है, जिसको लेकर पूरे देश में गुस्सा है। करोड़ों सनातन प्रेमियों की आस्था के केंद्र भगवान तिरुपति बालाजी के प्रसाद में मिलावट की रिपोर्ट आने के बाद से सियासी धर्म युद्ध भी छिड़ गया है। साधु संत काफी ज्यादा गुस्से में है। आलम यह है कि मामले में फांसी और सीबीआई जांच तक की मांग की जा रही है। मामला कोर्ट तक भी पहुंच गया है। इस विवाद में अब AR dairy food private limited का नाम सामने आया है। दरअसल इसी कंपनी की तरफ से तिरुपति मंदिर को घी की सप्लाई की जाती थी, जिससे प्रसाद के लड्डू बनाए जाते थे। एआर डेयरी फूड्स को कारण बताओ नोटिस भेजा गया है। राजनीतिक बयानबाजी भी इस मामले को लेकर काफी बढ़ गई है। बयानबाजी हो रही है, विरोध तो हो रहा है, लेकिन एक्शन अब तक क्या क्या हुआ?
देखिए, एक्शन कुछ नहीं हुआ है। और आप ये समझिए कि हिंदू कितना सहिष्णु होता है, इन जो टॉलरेंस लेवल हिंदू हिंदुओं का वो कितना है। अभी ये काम अजमेर शरीफ में हो गया होता तो सिविल वॉर चल रहा होता, लोग रेलवे को उखाड़ रहे होते, बसों में आग लगा रहे होते, थाने को जला दिया होता, पता नहीं क्या क्या हो रहा होता। और यहां हिंदुओं के आस्था को जमींदोह कर दिया गया, नेस्तो नाबूद कर दिया गया और हिंदू सड़क पे नहीं आया अभी तक, कहीं से कोई वायलेंस नहीं, लोग इंतजार कर रहे हैं। शो कॉज नोटिस डाला गया है, कारण बताओ नोटिस डाला गया है, बताइए अभी तक कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है। बयानबाजी से काम नहीं चलेगा। और अगर केंद्र सरकार इसी तरह से चुप बैठती है तो इसका बहुत बड़ा खामियाजा भारतीय जनता पार्टी को भुगतना पड़ेगा। We had enough. आपके इस तरह के चिकनी चुपड़ी बातों से भाई क्या फायदा है? हिंदुओं के नाम पे आप वोट लोगे और हिंदुओं की भावना इस तरीके से कुचली जाएगी, आप राजनीतिक बयान दोगे और ये चाहोगे कि लोग आपको वोट करें। ये जो हो रहा है ये बहुत ही बुरा हुआ है। आप इस चीज को समझिए। एक एक घर के अंदर इसके ऊपर चर्चा हो रही है और लोग गुस्से में जरूर हैं, लेकिन हिंदू सौम्य होता है, हिंदू संविधान को मानता है, हिंदू जो है वो देखने की कोशिश कर रहा है कि सरकार, प्रशासन, ये राजनीतिज्ञ, ये नेता ये क्या करते हैं।
एक्शन नहीं होगा तो इसका रिएक्शन ऐसा होगा कि राजनीतिक पार्टियां ये जल के खाक हो जाएंगी।
जी चलिए बढ़ते हैं आगे और बात हरियाणा विधानसभा चुनाव की करते हैं। हरियाणा विधानसभा चुनाव की तारीख नजदीक आते ही राजनीतिक हलचल तेजी से बढ़ती जा रही है। भारतीय जनता पार्टी ने कांग्रेस सांसद कुमारी सेलजा को ऑफर दे डाला है। दरअसल केंद्रीय मंत्री और राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर से पत्रकारों ने पूछा कि क्या कुमारी सेलजा और रणदीप सिंह सुरजेवाला बीजेपी में शामिल होंगे। इसके जवाब में खट्टर ने कहा कि ये संभावनाओं का संसार है और संभावनाओं से इनकार नहीं किया जा सकता। सही समय आने पर आपको सब कुछ पता चल जाएगा। कांग्रेस में उनका अपमान हुआ है। उनके इस बयान से काफी ज्यादा हलचल तेज हो गई है। ये सिर्फ बयानबाजी है या अंदर कुछ खिचड़ी पक रही है?
देखिए, मुझे लगता है कि शैलजा नाराज हैं, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। उनको बाकायदा एलिनेट किया गया है। राहुल गांधी ने हरियाणा कांग्रेस में सब कुछ हुडा परिवार के हाथ उनको हवाले कर दिया है और इसलिए न सिर्फ शैलजा, बहुत सारे लोग नाराज हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी, मैंने आपने धर्मशाला खोल लिया है, आपके 50 से ज्यादा नेता लोकल लेवल पे वो इस्तीफा दे रहे हैं, अपना घर संभलता नहीं है। भाई आप बुला करके क्या करोगे? ये कांग्रेस से आप लोगों को बुला बुला करके आप उनको राज्यसभा भेजो, उनको मंत्री बनाओ, उसको सारा काम करो, और भारतीय जनता पार्टी के लिए जो काम कर रहा है उसको चुनाव से ठीक पहले दरकिनार करो। ये भारतीय जनता पार्टी को हो क्या गया है? आप अपने कार्यकर्ताओं की नहीं सुनते, आप अपने नेताओं की नहीं सुनते, और ये भाड़े के लोग जो, अरे जो शैलजा कांग्रेस पार्टी को के लिए कुछ नहीं कर सकी, आप उनको यहां पे ओपन इनविटेशन दे रहे हो, भाई आ जाओ आ जाओ, आ जा करके क्या करेंगी? मुख्यमंत्री बनाएंगे आप, राज्यसभा भेजेंगे आप। भारतीय जनता पार्टी चुनाव में इतनी ज्यादा इनकी फजीयत हुई। हरियाणा में भी स्थिति खराब है, कोई अच्छी खबर नहीं आ रही है, लेकिन आदत है कि इनकी जान ही रही है।
अब बात आज की आखिरी खबर की। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला के संजौली में उपजे विवाद के बाद प्रदेश के अलग अलग हिस्सों से विरोध प्रदर्शन सामने आ रहे हैं। हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिले के शिलाई में हिंदू समाज ने आज जोरदार प्रदर्शन किया है। हिंदू संघर्ष समिति ने इस प्रदर्शन के लिए आह्वान किया था। ये प्रदर्शन अवैध मस्जिद और घुसपैठ समेत कई मुद्दों को लेकर हुआ और प्रदर्शनकारी सरकार से वक्फ बोर्ड खत्म करने की मांग करते नजर आए। हिंदू संगठनों का कहना है कि अवैध घुसपैठ पर रोक लगाई जाए और इसके लिए बाहर से आए विशेष समुदाय के लोगों का वेरिफिकेशन किया जाए। साथ ही अवैध मस्जिदों पर भी पुलिस प्रशासन से एक्शन लेने की मांग की गई है। हजारों की संख्या में हिंदू सड़क पर है। क्या सरकार मांग इनकी मांगेगी?
देखिए, सरकार बड़े लुंज पुंज तरीके से मूव कर रही है। महाराष्ट्र में मुंबई के अंदर धारावी में एक मस्जिद को लेकर के बवाल चला, जो मुस्लिम पक्ष है वो भी कह रहा है इलीगल है। बीएमसी ने उन्हें नोटिस भी दिया कि हम फला फला तारीख को आ रहे हैं, डिमोलिश करेंगे, आप हटा लो, लेकिन हट नहीं रहा। हिमाचल में आपने यही देखा, अचानक से उत्तराखंड में कई सारे उग जाते हैं, एक से एक जो है कब्र उगने लगते हैं। कई सारे कब्रों को डिमोलिश किया गया तो अंदर मालूम से मिट्टी मिल रही है, वहां पे कुछ था ही नहीं, कोई कब्र है ही नहीं। तो ये जो परंपरा जो इन लोगों ने स्टार्ट कर दिया है वक्फ बोर्ड के नाम पे, वो कह देंगे कि भाई ये तो यहाँ पे कब्र है, तो यहाँ पे दरगाह है और ये हमारा हो गया। अभी खबर आ रही है कई सारे मंदिरों को वक्फ बोर्ड वाले ने कह दिया भाई ये हमारा है। तो ये वक्फ का कानून जो लटका हुआ है उसको यथाशीघ्र लेकर के सामने आना चाहिए। जमीन हिंदुओं की हो या मुसलमानों की हो, कोर्ट के अंदर आप उसका फैसला करें। और इलीगल कंस्ट्रक्शन, चाहे वहां कुछ भी हो, इलीगल कंस्ट्रक्शन के ऊपर राजनीति बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। पॉलिटिकल पार्टीज को इससे बचना चाहिए। आप क्या चाह रहे हो उस देश के अंदर में कि कोई भी इलीगली मकान बना ले, मस्जिद बना ले या कुछ और बना ले, और उसको सिर्फ आप इस चीज के लिए उस इलीगैलिटी को लीगल बनाना शुरू कर दे, क्योंकि आपकी वोट बैंक की राजनीति उससे जो है वो आप साधते हो, तो ये तो पॉसिबल नहीं है। वक्फ बोर्ड का कानून जल्द से जल्द लगे। और कोर्ट्स ने भी बहुत बवाल मच रहा था कि बुलडोजर बुलडोजर के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने भी क्या कहा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो अवैध है उसके ऊपर तो बुलडोजर चले, जो अवैध नहीं है उसके ऊपर बुलडोजर नहीं चलना चाहिए। यही सुप्रीम कोर्ट का भी आदेश है। तो अभी हिंदुओं में कुछ जागृति आ रही है, लोग जगह जगह ढूंढ रहे हैं भाई कहाँ कहाँ क्या होना चाहिए। और अगर पब्लिक इस तरीके से सड़कों पे आएगी तो यकीन मानिए फिर सरकार भी बाध्य हो जाएगी कि इस तरह के अवैध कंस्ट्रक्शन के ऊपर बुलडोजर चलाए।
जी सर, बहुत बहुत धन्यवाद बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।